So finally Marvel वालों को याद आ गया कि उनको black panther का ट्रेलर भी रिलीज़ करना है। यार उन्होंने टीज़र रिलीज़ करके ही छोड़ दिया था, लेकिन अब ट्रेलर आ चुका है और ट्रेलर में हमारे सामने स्टोरी थोड़ी थोड़ी क्लियर होती नज़र आ रही है। तो आज की वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे। तो सीधी बात, नो बकवास विद अभी के साथ। तो भाई ट्रेलर स्टार्ट होते इसमें साफ साफ दिखा दिया गया है कि चैडविक बोसमैन अब नहीं रहे। मूवी का ये थोड़ा सा मुझे अच्छा लगा कि उन्होंने इसमें उनको ट्रिब्यूट दिया और मूवी को एक रियल स्टोरी की तरह ही दिखाने की कोशिश की है, जैसे कि चैडविक बोसमैन रियलिटी में नहीं रहे और ऐसा ही मूवी में भी एक उनको ट्रिब्यूट दिया गया है। और मूवी में हमको ये भी दिख रहा है कि अब एक्वेरियंस आ रहे हैं वकांडा पर अटैक करने, तो वकांडा के लिए कौन लड़ेगा। तो भाई पूरी स्टोरी के जो ट्रेलर में स्टोरी है वो इसी के आसपास ही घूमती रहती है, कभी इसको कभी उसको, एक्वेरियंस आ रहे हैं, अटैक हो रहा है। और भाई सच बता रहा हूँ, मार्वल की अभी तक की रिसेंटली इस साल में जितनी भी रिलीज हुई मूवीज़ है उनमें मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा एक्शन और वी एफ एक्स और सी जी आई मुझे इस मूवी में देखने से लग रहा है। हालांकि अब हमारे चैडविक बोसमैन जिन्होंने black panther का कैरेक्टर किया था वो अभी इस दुनिया में नहीं रहे, तो ये देखने वाली बात होगी कि new black panther कौन होगा, क्या वो शूरी होगी या कोई और होगा, तो पता नहीं। लेकिन भाई एक्वेरियंस के ऊपर जो स्टोरी करी है और भाई जो इसमें सी जी आई है, वी एफ एक्स जो पानी के अंदर जाकर लड़ रहे हैं, अलग अलग चीज़ें जो दिखा रखी है ट्रेलर में, तुम लोगों ने देखा ही होगा। अगर नहीं देखा होगा तो जाकर के जल्दी ट्रेलर जरूर देख लेना, ट्रेलर बहुत ही ज़्यादा बिंदास है। और भाई पता नहीं क्यों यार मेरे को देख के कुछ अलग ही फीलिंग आ रही। मूवी नवंबर में आ रही है और देखते हैं who's gonna be your next Black Panther. बाकी आज की वीडियो यहीं तक की थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।